नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं एक ऐसे बेहतरीन स्टॉक पे कि अगर आप एक लाख रुपए लगाए होते हैं, कितना? एक लाख अगर रुपए आप अगर लगाए होते हैं तो वो आपका पैसा हो गया होता 91 लाख। कितना हो गया होता? 91 लाख। इतना ज़बरदस्त ये कंपनी रिटर्न दे रही है और केवल पाँच साल के अंदर में। और हाल फिलहाल में इस स्टॉक ने एक शेयर का, एक शेयर के बदले इसने दस शेयर दिया है, ठीक है ना। उसके बाद FII इतनी तेज़ी से अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं इस स्टॉक में। और भी ज़्यादा जानकारी के लिए, क्रिप्टो के लिए अगर आप कहीं ढूंढ रहे हैं तो नीचे लिंक दिया गया है, इस पे आप क्लिक करें। अगर आपको क्रिप्टो की जानकारी चाहिए तो सारी डिटेल यहाँ पे मिलेगी। कुछ क्रिप्टो जिसको मैं फ्री में माइनिंग करवाता हूँ, मतलब उसमें आपका एक भी रुपये नहीं लगेगा, तो वो आप देख लीजिए। और इससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हों तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो सके ये वीडियो शेयर करिए अपने फ्रेंड के लिए। देखिए कंपनी का नाम है सिस्टमेटिक्स कॉरपोरेट सर्विस लिमिटेड करके है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पाँच साल पहले अगर आपने एक लाख रुपए लगाया होता तो वो इक्यानवे लाख रुपए हो जाते हैं, मतलब एक करोड़ के आसपास। ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं जो इन्वेस्ट, ये फाइनेंस इन्वेस्टमेंट में ये काम करती है सेबी के अंडर, ठीक है ना। जितने भी कंपनियाँ फाइनेंस के इसमें काम करती हैं सारी की सारी, देखिए तीन साल में लगभग छः गुना कर देता और एक साल में लगभग ये पाँच गुना कर देता, ठीक है ना। यहाँ पे सारी डिटेल आपको देखने को मिल रही है। एक महीने में यहाँ पे देखिए लगभग आपका पैसा डेढ़ गुना के करीब कर देता। अब हम चलते हैं इसका रेवेन्यू के ऊपर। रेवेन्यू ये कंपनी एसेट मैनेजमेंट चलाती है और यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी प्रॉफिट की तो देखिए मार्च 2022 में इस कंपनी ने थोड़ा सा एक अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन 2023 में थोड़ी सी यहाँ पे गिरावट देखने को मिली हर एक चीज़ में, ठीक है। उसके बाद 2024 में इन्होंने तो जैसे लग रहा है कि पूरा कवर ही कर लिया। रेवेन्यू है 137 करोड़ का और अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट की बात करें तो लगभग 53.53 करोड़ का यहाँ पे इनके पास प्रॉफिट हुआ है। देखिए जो कर्जा है वो सेम का सेम है, थोड़ा सा इन्होंने रिड्यूस किया है कर्जे को। और शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे आप देखिए FII ने इसमें ज़बरदस्त बढ़त की है। पहले 0.16% था और उसी के हिसाब से यहाँ पे इन्होंने क्वार्टर में चेंज किया है तो 0.97% की होल्डिंग इन्होंने इस कंपनी में ले ली है। ठीक है, बाकी रिटेल इन्वेस्टर भी ज़्यादा इसमें नहीं है, केवल 6% के आसपास है और ज़्यादातर इनके पास जो होल्डिंग है वो प्रमोटर की है। और इस स्टॉक में कुछ अदर इन्वेस्टर भी यहाँ पे पैसे लगा के रखे हैं। तो इस स्टॉक पे आपकी ज़रूर नज़र होनी चाहिए, बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है, एक अच्छा रिटर्न दिया है। अभी तो अपने हाई पर चल रहा है, लेकिन आप अपना ध्यान लगाइए ज़रूर, क्योंकि ये लगातार इस स्टॉक में अपर सर्किट का सिलसिला जारी है। ठीक है, तो आप कोई ये रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपना खुद रिसर्च करें, फिर उसके बाद इस कंपनी पे आपको क्या करना है आप डिसाइड करें। धन्यवाद।